हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का इस लेसन में जहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं प्रॉब्लम्स के बारे में कि हमारे प्रोग्राम में किस किस टाइप के प्रॉब्लम्स आ सकती है। हमारे प्रोग्राम में तीन तरह के प्रॉब्लम्स आ सकती है, एक पहला Error, दूसरा Exception और तीसरा Warning. चलिए एक एक करके समझते हैं कि क्या होता है। सबसे पहले समझते हैं कि Error क्या होता है। Error हमारे प्रोग्राम में कंपाइल टाइम भी आ सकता है और रन टाइम भी आ सकता है, कोई भी सिंटैक्स में मिसिंग या फिर कोई भी ग्रामेटिकल मिस्टेक की वजह से। Error को हम लोग तीन तरह से कैटेगराइज कर सकते हैं, पहला सिंटैक्टिकल Error, दूसरा ग्रामेटिकल Error और तीसरा लॉजिकल Error. सबसे पहले समझते हैं कि सिंटैक्टिकल Error क्या होता है। ऐसा Error जो कि कंपाइल टाइम आता है कोई भी सिंटैक्स में मिसिंग होने की वजह से, तो ऐसे Error को हम लोग बोलते हैं सिंटैक्टिकल Error. जब हम लोग कोई भी स्टेटमेंट में सिंटैक्स में मिसिंग करेंगे तो उस टाइप में जो Error आएगा उसको हम लोग बोलेंगे सिंटैक्टिकल Error. इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग एक प्रोग्राम बनाए हैं जिसके एक स्टेटमेंट में हम लोग मिसिंग कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक सेमीकोलन छोड़ रहे हैं। तो इस केस में हमारे प्रोग्राम में अभी एक Error आ रहा है, स्टेटमेंट मिसिंग सेमीकोलन। तो इस टाइप का जो Error आ रहा है हमारा प्रोग्राम में, ऐसे प्रो-, ऐसे Error को हम लोग क्या बोलते हैं, सिंटैक्टिकल Error. ओके, नेक्स्ट हम लोग समझते हैं ग्रामेटिकल Error क्या होता है। ग्रामेटिकल Error होता है जो कि रन टाइम ऑकर होता है, और ये जो होता है ये इसलिए होता है जब हम हमारे प्रोग्राम में कोई इनबिल्ट फंक्शंस का यूज़ करते हैं और वो इनबिल्ट फंक्शंस का जो स्पेलिंग होता है उसमें मिस्टेक करते हैं, तो जब हमारा प्रोग्राम रन हो रहा होता है तो उस टाइम में क्या होता है कि जो भी हम लोग प्री डिफाइंड फंक्शंस का यूज़ किए हैं हमारे प्रोग्राम के अंदर, वो लिंक हो रहा होता है हमारे लाइब्रेरी से, तो वो लिंक नहीं हो पाता है क्योंकि हम लोगों ने गलत स्पेलिंग लिखा हुआ है, और उस वजह से जो Error आता है उसको हम लोग बोलते हैं ग्रामेटिकल Error. इसको भी हम लोग एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं कि हम लोग क्लियर स्क्रीन का स्पेलिंग गलत लिखे हैं, C L R S C R ना लिख के सी एल आर एस बस लिखे हैं। तो इस टाइम आप लोग देख सकते हैं कि कंपाइल टाइम में कोई भी Error नहीं आ रहा है। ओके, लेकिन जैसे ही हम लोग इसको रन करवाएंगे तो एक Error आ रहा है, linker error undefined symbol C L R S. इसका मतलब कि लिंक करते वक्त जो Error आ रहा है और इस Error की वजह से हमारा प्रोग्राम रन नहीं कर पा रहा है, तो इस टाइप के Error को हम लोग बोलेंगे ग्रामेटिकल Error, जो कि कब आता है, रन टाइम पे आता है, इसलिए, इसलिए हम लोग उसको रन टाइम Error भी बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो है लॉजिकल Error. लॉजिकल Error क्या होता है? When an application does not produce a correct output due to any logical problem then it is known as logical error. Logical error ना ही आपका कंपाइल टाइम आएगा ना ही आपका रन टाइम आएगा, ये आएगा आपके लॉजिक में कोई मिस्टेक होने की वजह से। तो चलिए इसको भी एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
यहाँ पे हम लोग एक प्रोग्राम बना रहे हैं जिसमें हम लोग इंटीजर टाइप का दो वेरिएबल लिए हैं, A A is equal to two hundred और हम लोग चाह रहे हैं कि बी में टू हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट आ जाए और उसके लिए हम लोग कुछ अपना लॉजिक लगा रहे हैं और फिर हम लोग ए और बी के वैल्यू को स्टोर कर रहे हैं हमारे प्रोग्राम के, हमारे मॉनिटर पे। ओके, इसको प्रिंट करवा रहे हैं ए और बी के वैल्यू को। तो आ, अगर आप लोगों को ये प्रोग्राम अभी समझ में नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं है इसके लिए, ये बहुत ही इजी है और ये आप लोग बहुत ही इजीली बना पाइएगा कुछ लेसन्स के बाद। तो अभी बस फोकस कीजिए कि आप ये समझ पाएँ कि लॉजिकल Error जो है वो होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग प्रिंट करवा रहे हैं और बी का वैल्यू, उसको रन करवाते हैं तो हमारा आउटपुट आता है A is equal to two hundred और B is equal to four hundred. तो ए में हम लोगों ने वही वैल्यू प्रिंट करवाया जो ए में था और बी में हम लोगों ने प्रिंट करवाया टू हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट। ओके, तो क्या टू हंड्रेड का फिफ्टी परसेंट फोर हंड्रेड आएगा? ये गलत आउटपुट आ रहा है हमारा। गलत आउटपुट क्यों आ रहा है? क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे लॉजिक में कुछ गड़बड़ी की हुई है। यहाँ पे सही लॉजिक है वो क्या होगा, A into fifty by hundred, then हमारा आउटपुट ठीक आएगा, सही आएगा। तो इस वजह से जो हमारा आउटपुट आ रहा है लॉजिक में गड़बड़ के वजह से, तो ऐसे Error को, ऐसे जो Error अभी आ रहा है इस Error को हम लोग बोलेंगे लॉजिकल Error, ठीक है। तो जस्ट होप कि ये Error समझ में आया होगा, इसके टाइप्स समझ में आए होंगे। और हम लोग समझते हैं Exception. Exception क्या होता है? Exception होता है एक अबनॉर्मल कंडीशन जो कि हमारे प्रोग्राम में आता है, उसको हम लोग बोलते हैं Exception. कैसे आता है इसको हम, इसको भी हम लोग एक प्रोग्राम मतलब एक प्रोग्राम के थ्रू समझते हैं। उससे पहले आप लोग समझ लीजिए कि जो Exception होता है वो रन टाइम पे आता है और कंपाइल टाइम पे भी आता है Exception, बट वो कुछ रेयर केसेस होते हैं और रेयर केस हमेशा इग्नोर किया जाता है। तो हमारा यहाँ पे क्या है, एक प्रोग्राम के थ्रू हम लोग समझते हैं कि Exception क्या होता है। इस प्रोग्राम को भी आप लोग समझने का कोशिश मत कीजिएगा उतना ज़्यादा, बस उस पर फोकस कीजिएगा कि Exception समझ पाइए कि Exception क्या होता है। इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि इंटीजर टाइप का दो तीन वेरिएबल बना रहे हैं ए बी सी, और इसमें यूज़र से दो वैल्यू ले रहे हैं, ए में ए का और बी का, और फिर हम लोग सी में क्या कर रहे हैं, ए डिवाइडेड बी, जो भी डिवीजन का वैल्यू आएगा वो सी में स्टोर कर रहे हैं और सी को, सी का वैल्यू हम लोग मॉनिटर पे प्रिंट करवा रहे हैं। ओके, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इसका आउटपुट दे, देख रहे हैं। हम लोग का सबसे पहले मैसेज आता है, जैसे हम लोग रन करवाएँगे इंटर टू नंबर, तो इंटर टू नंबर हम लोग यूजर है, यूजर इंटर करेगा कोई नंबर, हम लोग दो नंबर इंटर, इंटर कर दिए टेन और टू। सबसे पहले हम लोगों ने टेन इंटर किया तो ए में चला गया होगा टेन और बी में चला गया होगा टू। तो सी में हम लोग क्या कर रहे हैं, ए डिवाइडेड बी यानी कि टेन डिवाइडेड टू, तो टेन डिवाइडेड टू हमारा क्या आ गया, C is equal to five, ठीक है। ये आउटपुट तो ठीक आ रहा है, लेकिन हम दोबारा जब हम लोग प्रोग्राम रन करवाएं इंटर टू नंबर, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, ए में टेन दे रहे हैं और बी में जीरो दे रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, A divided sorry ten divided zero कोई भी वैल्यू को हम लोग ज़ीरो से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिजल्ट क्या आता है? इन्फिनिटिव आता है। लेकिन यहाँ पे क्या मेमोरी में स्टोर हो पाएगा इन्फिनिटी? नहीं हो पाएगा। तो ये एक एबनॉर्मल कंडीशन हुआ। तो इसी एबनॉर्मल कंडीशन को हम लोग बोलते हैं Exception. ओके, तो ये हो गया हमारा Exception. और हम लोग अब समझते हैं कि Warning क्या होता है। Warning बस एक अलर्ट मैसेज है। Warning आने से आपका प्रोग्राम इजीली कंपाइल्ड होगा, इजीली एग्जीक्यूट होगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन Warning बस एक अलर्ट मैसेज हुआ। जब आप अपने प्रोग्राम में कोई भी अनयूजेबल कोड लिखते हैं, ऐसा कोड लिखते हैं जिसका आपका प्रोग्राम में कोई यूज़ नहीं है, वो ऐसे ही मेमोरी का वेस्टेज हो रहा है उसके वजह से, तो वो आपको बस अलर्ट करता है कि आपने जो ये लाइन ऑफ स्टेटमेंट लिखा है ये अनयूजेबल है, इसका कोई यूज़ नहीं है आपके प्रोग्राम के अंदर। तो ऐसे केसेस में क्या आता है, एक Warning मैसेज आता है जो कि बस एक अलर्ट मैसेज है। इसको भी हम लोग एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। जैसे हम लोग यहाँ पे एक मैसेज प्रिंट करवाना चाह रहे हैं इनोवेशन इन सी, और यहाँ पे फालतू का हम लोग एक वेरिएबल स्टेटमेंट डाले हुए हैं int a is equal to ten, जिसका हम लोग कहीं पे प्रोग्राम में यूज़ ही नहीं कर रहे हैं इसका, इस वेरिएबल का। तो ऐसे केसेस में हमारा एक क्या आ रहा है, एक Warning आ रहा है। तो यही Warning आ रहा है कि जो हम लोग यहाँ पे जो ये बेकार में ही यूज़ कर रहे हैं इस वेरिएबल का, बेकार में ही हम लोग, जिससे कि मेमोरी भी हमारा लॉस हो रहा है और, और क्या हो रहा है हमारा कोई यूज़ नहीं हो रहा है, ये अनयूजेबल है, ठीक है। तो ये जो हमारा है सिर्फ और सिर्फ ये मैसेज प्रिंट करवाना जिसका कोई ज़रूरत नहीं है, तो ये हमें एक अलर्ट मैसेज दिया, इसका कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। और अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ समझ लीजिए कि आपका सी प्रोग्राम के अंदर आप कोई भी स्टेटमेंट लिखिएगा फंक्शन के अंदर, तो उसमें अगर आप वेरिएबल स्टेटमेंट देना चाहते हैं, वेरिएबल का यूज़ करना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में, तो वो जो वेरिएबल स्टेटमेंट होना चाहिए वो मस्ट बी फर्स्ट स्टेटमेंट होना चाहिए। अगर आप अपने फंक्शन के अंदर कहीं भी वेरिएबल का यूज़ करना चाहते हैं तो आपका जो पहला स्टेटमेंट होगा वो वेरिएबल स्टेटमेंट ही होना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, अगर आप वेरिएबल स्टेटमेंट दो तीन चार स्टेटमेंट के बाद या एक भी स्टेटमेंट के बाद देना चाहेंगे, पहला स्टेटमेंट नहीं देंगे, तो आपके प्रोग्राम में Error आएगा। जैसे यहाँ पे हम लोग पहले क्लियर स्क्रीन कर रहे हैं, उसके बाद int a is equal to five variable statement दे रहे हैं, तो हमारे प्रोग्राम में क्या आ रहा है, Error आ रहा है। तो इसका आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो वेरिएबल स्टेटमेंट होगा फंक्शन के अंदर, कोई भी फंक्शन के अंदर, तो वो क्या होगा, पहला स्टेटमेंट जो होगा वो वेरिएबल स्टेटमेंट ही होगा, ठीक है। जिस होप कि ये लेसन समझ में आया होगा आप लोगों को। Thank you.